student sum number 2 में information कुछ चीज तरह गी गई है represent the following situation in the form of quadratic equation आपको safe quadratic equation बनाना है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं information given की information को पूरा पढते हैं और उसके बाद हम चालो करते हैं the area of rectangular plot is 528 meter square तो हमें गिया गया है area of rectangular plot is equal to 528 meter square आगे पढ़ते हैं the length of a plot is one more than twice the breadth breadth है उससे twice और एक ज्यादा है इसका इन्हें कहने का मतलब है तो हम बोल सकते है let the breadth is equal to x meter इतना हमने assume कर दिया कि breadth जो है वो x है तो अब length क्या होगी length of a rectangle तो कुछ length इस तरह बोले गई है कि उसका twice है is one more than the twice twice बोला गया है तो यह x है तो इसका twice 2x होगा और one more होगा तो कितना होगा प्लस one होगा हमारे पास दो चीज आ गई breadth और length जैसे यह आती है उसके बाद हमें आगे क्या करना होता है area of rectangular plot उसकी फॉर्मिला क्या है एरिया की तो आप बोलोगे सर लेंथ इन्टू ब्रेट कुछ इस तरह की बात कर रहे तो आपको समझने में थोड़ा इजी रहे कि यह हमारा rectangle हो गया तो इसकी बात कर रहे तो लेंथ हम लिखेंगे कितनी तो आप बोलोगे सर लेंथ लिखो और ब्रेट है हमारी एक्स और यहां पर दिया हुआ है 258 उनका मेजर है टोटल तो हम लिख सकते हैं कि तो को मल्टिप्लाइ करेंगे एक्स से और वन को भी करेंगे तो यहां हो जाएगा 2x स्क्वेर प्लस एक्स और यहां पर मतलब 528 आगे चलते हैं तो 2x स्क्वेर प्लस एक्स यहां इस सेट जाएगा तो हो जाएगा माइनस 2 माइनस 528 तो हमारा जो है वो कोडिटी की क्वेजन रेडी हो गया तो आपको खाली समझना क्या था कि यह में पॉइंट है पहले आपको फॉर्मिला क्लियर होनी चाहिए एरिया की दूसरा स्टेप हमें यहां बोला गया है लेंट ऑफ प्लॉट इस वन जो प्रेट है उससे दूगना और एक ज्यादा ऐसा बुला गया है तो मतलब हम बोल सकता है कि लेंट सपोज ब्रेट सपोज एक्स है तो उसका कितना होगा डबल टू एक्स ट्वाइस और उसमें एक ज्यादा ऐड़ करना है यह पॉइंट में था तो हमें ध्यान रखना है आप जो भी चीज लिखोगे वो प्रॉपर तरीके से प्रेजेंटेशन लिखना है कि चीज आपको प्रॉपर लिखना है तो आगे आपको इसके सम करने में एजी रहेगा अभी हम जाएंगे सम नमबर टू की और